Welcome eighth class students. जैसे कि आपको पता है कि एट्थ क्लास का पेपर पैटर्न जो फाइनल एग्ज़ाम है वो थोड़ा सा चेंज हुआ है। इस बार आपको हो सकता है twenty two twenty five marks जो हैं वो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये थर्ड PPT है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की। सो let start. इससे पहले दो पीपीटीज़ जो हैं वो भी वो बनी हुई हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये है हमारी थर्ड PPT. तो इसमें कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। अगर आप इसके बाद एक और PPT मैं अपलोड करूंगी। ये फोर पीपीटीज़ में जो क्वेश्चंस हैं इनको रीड कर लोगे एक बार, एक बार दो बार रीड कर लोगे इनको अच्छे से, तो I think बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो यहीं से ही बनेंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस आपके एट्थ क्लास के बुक में से ही निकाले गए हैं। तो क्वेश्चन है आपका कि जिस त्रिभुज का एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो उसे क्या कहते हैं। तो ये बोल रहा है कि जिस त्रिभुज, एक ऐसी ट्रायंगल है जिसका एक कोण ऐसे, ठीक है, 90 डिग्री से अधिक है, तो उसे क्या कहेंगे। उसे ऐसे ऑप्शन आ सकते हैं, तो उसे कहेंगे, देखो जब बात हो रही है अधिक की तो ये कोण भी कौन सा आएगा, अधिक कोण त्रिभुज आएगी ये, ठीक है। तो राइट आंसर है आपका अधिक कोण त्रिभुज। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटा स्केल कितने सेंटीमीटर का होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आ सकता है ये एग्जाम में। तो छोटा स्केल जो है वो हमारा वो 15 सेंटीमीटर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो रेखा सिर से आधार पर 90 डिग्री का कोण बनाए उसको क्या कहते हैं। मतलब अगर आपके पास ऐसे ट्रायंगल है तो एक लाइन जो है वो टॉप से लेके आधार पर एक स्ट्रेट 90 डिग्री का एंगल बना रही है, तो इसे क्या कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, लंब। ठीक है, तो ये जो लाइन है ये स्ट्रेट लाइन, इसे क्या कहते हैं, लंब। और लंब जो होता है वो हमेशा 90 डिग्री का होता है। लंब गिराने की बात हो या लंब उठाने की बात हो तो हमेशा वो एंगल कितने का होगा, 90 डिग्री का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फूलदान का निचला भाग किस आकार का होता है। ठीक है, तो ये होता है अंडाकार। अगर आप ऐसे देखोगे तो जो फ्लावर पॉट होता है, फ्लावर वास जिसको आप बोलते हैं, तो इसका जो निचले वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन है, ये होता है ओवल शेप में। ओके, और यहाँ से भी इसका बेस भी अगर आप देखोगे, ठीक है, तो वो वो भी थोड़ा सा गोलाई में होता है। ओके, तो इसका आंसर है अंडाकार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई ना हो उसे क्या कहते हैं। Wait for a second, yes, इस जिसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई नहीं होती है उसे क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं, ये है बिंदु की डेफिनेशन, ठीक है। बिंदु अगर आप देखोगे ना ही इसकी लेंथ होती है, ना ही विड्थ, ना ही हाइट, ओके। तो ये राइट आंसर है बिंदु। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर की रेखाओं को कैसे दर्शाया जाता है? देखो ज्योमेट्री में जो भी एंगल्स बनते हैं तो उनमें एक आंसर लाइन पूछी जाती है, तो उस आंसर लाइन को कैसे ड्रॉ करते हैं, मतलब वो कैसी होनी चाहिए, नॉर्मल लाइन होनी चाहिए, डॉटेड होनी चाहिए या डार्क लाइन होनी चाहिए? तो वो होती है पतली रेखा के द्वारा, ये तो गलत है, ये नहीं होता है क्योंकि आंसर लाइन डार्क होती है। तिरछी रेखा के द्वारा भी नहीं होगा, तो ये आएगा मोटी रेखा के द्वारा, मतलब जो लाइन होगी वो थोड़ी सी ज़्यादा डार्क होगी दूसरी लाइन से, ज़्यादा डार्क होगी तभी तो पता लगेगा कि ये आंसर लाइन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वक्र रेखा किसे कहते हैं? वक्र रेखा होती है ऐसे कर्व लाइन। वक्र रेखा किसे कहते हैं? सीधी रेखा को गलत है, टेढ़ी रेखा को, टेढ़ी रेखा वाला ऑप्शन ये ठीक है, और तिरछी रेखा तो ऐसे आएगी आपकी, ठीक है, तो तिरछी रेखा नहीं होगी, इसका राइट ऑप्शन होगा, राइट आंसर होगा टेढ़ी रेखा, वक्र लाइन आपकी ये होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, दो बिंदुओं के मध्य दूरी को क्या कहते हैं? तो दो बिंदु हैं हमारे पास, ये देखो टू पॉइंट हैं, अगर इन टू पॉइंट्स को आपस में मिला लें और ये बीच की जो लाइन है इसको क्या कहेंगे? रचना की रेखा कहेंगे, सरल रेखा कहेंगे या टेढ़ी रेखा कहेंगे? ठीक है, तो ये आएगा ऑप्शन आपका सरल रेखा, सेकंड ऑप्शन। ओके, दो बिंदुओं की मध्य दूरी को क्या कहते हैं? सरल रेखा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से अनियमित आकार की वस्तु कौन सी है? ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये घुमा के डाल सकते हैं इस क्वेश्चन को, ऑप्शन चेंज कर सकते हैं। अनियमित आकार, अनियमित आकार का मतलब होता है जो प्रॉपर, जिसकी मेजरमेंट नहीं है। प्रॉपर मेजरमेंट मतलब जैसे आप सेंटीमीटर में कोई चीज़ बनाते हैं या इंच में बनाते हैं, तो कोई इन तीनों में से कोई ऐसी चीज़ है जिसकी कोई मेजरमेंट नहीं है, तो ये है ट्री। क्योंकि टेबल और बुक अगर आप देखोगे तो वो प्रॉपर मेजरमेंट के द्वारा ही बनते हैं। और इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जितनी भी मैन मेड चीज़ें होती हैं जो ह्यूमन बीइंग ने बनाई होती है, ह्यूमन ने बनाई होती है, ठीक है, वो मेजरमेंट के थ्रू ही बनती हैं। और जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं, ठीक है, वो मेजरमेंट के थ्रू नहीं बनती हैं। तो ऑप्शन में आपको ट्री की जगह फूल आ सकता है, कोई जैसे माउंटेन, कुछ भी आ सकता है, नेचर से रिलेटेड कोई चीज़ डाल सकते हैं वो, तो आपने उसके ऊपर टिक करना है। और अगर इसमें बोलेंगे कि नियमित आकार की वस्तु कौन सी है, तब भी घुमा के डाल सकते हैं। तो नियमित आकार की जो वस्तु होगी वो देख लेना, वो कोई मैन मेड चीज़ होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, घन या क्यूब की कितनी भुजाएँ होती हैं? अगर आपने देखा होगा क्यूब तो कुछ इस तरह का होता है, ये देखो ऐसे, ये और ये, ठीक है। एक बार दोबारा बना के देखते हैं, ऐसे, मतलब फ्रंट से ऐसे दिखेगा थोड़ा सा, ठीक है, इस तरह का होता है। तो ये पिछले वाली जो लाइन होती है ये विजिबल नहीं होती है फ्रंट से अगर देखेंगे तो। क्यूब जो होता है उसकी कितनी भुजाएँ होती हैं, अगर आप इसको काउंट करो तो टोटल भुजाएँ हैं इसकी ट्वेल्व। ओके, राइट आंसर है ट्वेल्व भुजाएँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम अष्टभुज की कितनी भुजाएँ होती है? सिंपल है, नाम है सम षटभुज, सॉरी सम षटभुज। तो ये षटभुज संस्कृत का वर्ड है, तो षटभुज का मतलब होता है सिक्स। ओके, सम षटभुज की कितनी भुजाएँ होती हैं? छः भुजाएँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुनियादी रंग किसे कहते हैं? बुनियादी रंग कितने हैं? अब देखो बुनियादी रंग मतलब मेन कलर्स, तो मेन कलर्स बुनियादी रंग किनको बोलते हैं? जो प्राइमरी कलर्स होते हैं आपके, उन्हीं को ही बुनियादी रंग बोलते हैं। और ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि बुनियादी रंग कितने हैं? कितने हैं ये प्राइमरी कलर्स? तीन है। कौन कौन सा? लाल, नीला और पीला। तो ये तीन कलर आपके बुनियादी रंग है। थोड़ा सा घुमा के भी क्वेश्चन डाल सकते हैं, ऐसे ही पूछ पूछ सकते हैं कि प्राइमरी कलर्स कौन से हैं, और ऐसे भी पूछ सकते हैं कि बुनियादी रंग कौन से हैं। बुनियादी मीन्स जो मेन कलर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग के चारों कोणों का योग कितना होता है? वर्ग आपको पता है ये शेप, ठीक है, स्क्वायर के चारों कोणों का योग कितना होगा? एक कोण का योग कितना हो, एक कोण कितने डिग्री का होता है? नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो ninety plus ninety plus ninety plus ninety ऐसे करके आप, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि ninety, wait for a second, ninety multiply four, तो कितना हुआ? थ्री सिक्सटी डिग्री। तो वर्ग के चारों कोणों का योग कितना हुआ? Three sixty degree. Next question है, मानव के चेहरे को बनाने के लिए किस आकार का प्रयोग किया जाता है? जब आप फेस ड्रॉ करते हैं तो उसके लिए कौन सी शेप हम ड्रॉ करते हैं? हम करते हैं ओवल शेप, ठीक है। तो ऐसे ऑप्शन आ सकते हैं, आयताकार गलत है, त्रिभुजाकार भी, आयत आयत तो ये होती है ना रेक्टेंगल, त्रिभुज ये होती है, ठीक है, वर्गाकार भी गलत है, स्क्वायर। अब इसमें कौन सा ऑप्शन है राइट? अंडाकार, ठीक है, ओवल शेप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिलास का तल, ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस आकार का होता है? गिलास, आपने शेप देखी होगी गिलास की, वेट फॉर अ सेकेंड, ऐसे ये शेप है। तो ये पूछ रहा है कि ये जो तल है ये किस आकार का होता है, गिलास का तल, ठीक है। क्या ये ट्रायंगल शेप में दिख रहा है आपको? नहीं। आयताकार शेप में दिख रहा है? नहीं। तो ये कैसा है? गोलाकार है। नीचे से गिलास कैसा होता है? गोल होता है ना। तो इसका राइट ऑप्शन आएगा, राइट आंसर होगा गोलाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी पेंसिल सबसे गहरी होती है? ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौन सी पेंसिल जो होती है सबसे गहरी, गहरी मीन्स डार्क, सबसे डार्क कौन सी चलेगी? अब देखो एक आपने बात याद रखनी है, जिन पेंसिल्स के साथ बी लगता है, ठीक है, वो डार्क होती हैं, ठीक है। अब बी में भी क्या होता है कि नंबरिंग होती है ऐसे, जैसे four two four six eight ten, है ना। तो जो नंबर सबसे बड़ा होगा वो पेंसिल सबसे डार्क होगी। तो इसमें से अगर ऑप्शन में आप देखो four B, six B, ten B, eight B, इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? वो है टेन बी। तो इनमें से कौन सी पेंसिल सबसे डार्क होगी? वो होगी टेन बी पेंसिल। तो राइट ऑप्शन होगा हमारा टेन बी। और आपको पता है कि डार्क पेंसिल्स जो है वो किस लिए यूज़ होती हैं? वो होती हैं शेडिंग के लिए यूज़। मॉडल मेकिंग के टाइम जब हम शेडिंग करते हैं उसके लिए हम डार्क पेंसिल्स का यूज़ करते हैं, ये बी पेंसिल्स का यूज़ करते हैं। नम, ये नंबर होते हैं इनके भी। फोर बी थोड़ी कम डार्क होती है, सिक्स बी उससे ज़्यादा डार्क होती है, एट बी सिक्स बी से डार्क होती है और टेन बी जो है वो सबसे डार्क होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्ड बनाते समय सपोज करो अगर आप एक कार्ड बना रहे हैं, कार्ड ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है, और कार्ड बनाते समय यदि कार्ड का रंग, मतलब आपने जो शीट यूज़ की है वो कैसी है, आ, कौन से कलर की है, वो लाइट कलर की है। लाइट कलर मीन्स या तो वाइट होगी या येलो कलर की होगी, है ना। तो आप जो है उसके ऊपर जो कलर यूज़ करेंगे, कलर स्कीम जो यूज़ करेंगे, मतलब लाइट शीट के ऊपर येलो शीट या वाइट शीट के ऊपर आप कैसे कलर्स यूज़ करेंगे, डार्क कलर यूज़ करेंगे या लाइट कलर ही यूज़ करेंगे। तो इसमें आएगा राइट आंसर डार्क कलर। देखो अगर बैकग्राउंड आपकी लाइट होगी तो आपने डार्क कलर यूज़ करनी है। अगर घुमा के भी क्वेश्चन आ सकता है कि अगर बैकग्राउंड डार्क हुई, अगर आपकी शीट जो है वो ब्लू कलर की हुई या फिर रेड कलर की हुई तो आप कौन से कलर यूज़ करेंगे, तब आप करेंगे लाइट कलर यूज़। बट इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि बैकग्राउंड जो है वो कैसी है, बैकग्राउंड हमारी लाइट है तो हम कौन से कलर यूज़ करेंगे, dark colour. Okay, next question है हमारा, कौन सी वस्तु गोलाकार नहीं है। ऐसे ऑप्शन आपको दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि यही ऑप्शन होंगे, ऑप्शन आपके कुछ और भी हो सकते हैं। अब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है आपने कि कौन सी वस्तु गोलाकार नहीं है, ये पूछा गया है इन्होंने। इन्होंने क्या पूछा है, कौन सी वस्तु गोल नहीं है। तो इनमें से देखो प्लेट गोल होती है, है ना, और ये जो गेंद है वो भी गोल होती है, तो ये कुर्सी इसमें ऑप्शन आ सकता है, कुर्सी हमारी गोल नहीं होती है, ठीक है, एग्जैक्ट प्रॉपर सर्कल में नहीं होती है।
वो अलग बात है कि कारपेंटर कोई अपने ऐसे ऑर्डर पे बना दे, लेकिन प्रॉपर शेप में, प्रॉपर गुलाई में जो यहाँ पे शेप बोली गई है वो गोल बोली गई है, वैसे गोल कुर्सी नहीं होगी। ओके, तो आपने सभी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना है, फिर उसका आंसर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्शरी कलर्स कैसे बनते हैं? ठीक है, ये एक नॉर्मल सा आइडिया है जो मैं बता देती हूँ। वैसे तो क्वेश्चन टर्सरी कलर से मुझे नहीं लगता कि कोई क्वेश्चन आएगा, लेकिन हाँ फिर भी आपको पता होना चाहिए, नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो टर्शरी कलर्स कैसे बनते हैं, देखो एक पार्ट प्राइमरी कलर का लेना होता है, जैसे एक ड्रॉप आप कोई भी प्राइमरी कलर सेलेक्ट कर लो, साथ में टू पार्ट या टू ड्रॉप आप सेकेंडरी कलर, कोई एक सेकेंडरी कलर लेना है, उसके टू ड्रॉप लेनी है, तो उनको मिला के कौन सा कलर, जो थर्ड कलर मिक्स करके दो कलर्स को मिक्स करके बनेगा उसको बोलेंगे हम टर्शरी कलर। फॉर एग्जांपल देखो, अब हम एक ड्रॉप यहाँ पे रेड कलर की ले रहे हैं, रेड कलर क्या है, प्राइमरी कलर है, और टू ड्रॉप जो है, टू पार्ट जो है वो ऑरेंज कलर के ले रहे हैं। ऑरेंज हमारा कौन सा कलर है, ऑरेंज हमारा सेकेंडरी कलर है। एक ड्रॉप रेड कलर की ली, एक सेकेंडरी कलर की ली। रेड हमारा प्राइमरी कलर था, सेकेंडरी हमारा ऑरेंज हमारा सेकेंडरी कलर है। अब कौन सा कलर बनेगा, टर्शरी कलर बनेगा, लेकिन उस कलर का नाम क्या होगा। अब रेड जो है वो प्राइमरी कलर है तो रेड आगे आएगा, और दूसरा कलर हमने यूज़ किया है सेकेंडरी कलर तो वो उसके बाद आएगा। तो ये जो बना हमारे पास कलर वो कौन सा बना, रेड ऑरेंज, ठीक है, और ये है आपका टर्शरी कलर। तो ऐसे कोई भी कलर जो बनता है तो एक पार्ट आपका प्राइमरी कलर का डलता है, एक drop primary colour, two drop आपकी कोई भी सेकेंडरी कलर की मिक्स करो तो जो कलर बनता है तो फर्स्ट नेम जो होगा वो प्राइमरी कलर का आएगा, सेकंड नेम जो है वो सेकेंडरी कलर का आएगा। तो कलर का नाम क्या हो जाएगा, रेड ऑरेंज कलर। ये हमारा टर्शरी कलर है। ओके, तो इसके साथ हमारे ये यहाँ पे 19 क्वेश्चंस थे, ये कंप्लीट हो गए हैं। Okay, thank you.